EPFO, लाखों EPF ग्रहाकों को मिलेगा लाब, EPS निकासी के बदले नियम, जाने इसके लाब केंद्र सरकार ने EPS 1995 में संशोधन करते हुए 6 महीने से कम अवधी के नौकरी करने वाले सदस्यों को निकासी लाब प्रदान करने का निरणय लिया है, जिससे 23 लाख से अधिक सदस्य लाभानवित होंगे केंद्र सरकार ने हाल ही में करमचारी पेंशन योजना, EPS 1995 में महत्वपूर्ण बदलाव किये हैं, जिससे 6 महीने से कम समय तक नौकरी करने वाले सदस्यों को भी निकासी लाब प्राप्थ हो सकेगा बता दे, इससे जो लोग 6 महीने या उससे अधिक समय तक अंचदान करने से पहले योजना छोड़ देते थे, उन्हें निकासी का लाब नहीं मिलता था, उन्हें भी अब यहाँ लाब मिल सकेगा यहाँ परिवर्तन विशेशकर उन लोगों के लिए लाबकारी हैं, जो अल्पकालिक नौकरियों में कार्यरत होते हैं नए नियमों का परिचय संशोधन का उद्देश्य, नया नियम वर्ष 2024 की 28 जून को जारी किये गए एक प्रेस विज्यप्ती के अनुसार, वार्शिक रूप से 7 लाख से अधिक EPA सदस्यों को लाभानवित करेगा इससे पहले केवल वे सदस्य ही निकासी लाब के पात्र थे जिनोंने कम से कम 6 महिने तक योगदान दिया था तालिकाडी में संशोधन सरकार ने तालिकाडी में संशोधन किया है जिससे निकासी लाब की गणना अधिक उचित धंग से की जा सके इस संशोधन से 23 लाख से अधिक सदस्यों को लाब होगा विवादों का निप्टान इस नए नियम से उन सदस्यों के विवाद समाप्थ होंगे जिन्होंने 6 महीने से कम समय तक योगदान दिया था और उन्हें निकासी लाब नहीं मिल पा रहा था निकासी लाब वह राशी है, जो E.P.A. सदस्यों को उनकी योगदान की गई सेवा के आधार पर प्रदान की जाती है, जब वे पेंशन के लिए योग्यता प्राप्वर्ष संख्या को पूरा नहीं कर पाते यहाँ लाबुन सदस्यों को आर्थिक सहायता प्रदान करता है, जो पेंशन योजना से निर्धारित अवधी से पहले ही बाहर हो जाते हैं यह नियम परिवर्तन कर्मचारियों के लिए एक बड़ी राहत के रूप में काम करेगा जो कम अवधी के लिए नौकरी करते हैं इससे उन्हें अपनी कमाई का कुछ हिस्सा सुरक्षित रूप से वापस मिल जाएगा, जिससे वे अपनी वित्तिय जरूरतों का सामना कर सकेंगे इस प्रकार, सरकार ने अलपावधी कर्मचारियों की वित्तिय सुरक्षा को सुनिश्चित किया है, जो अकसर पैंशन लाब से वन्चित रह जाते थे EPA's 95 Pensioners के लिए उच्च पैंशन पर बड़ी खबर, उच्च पैंशन को लेकर बैठक से आई बड़ी खबर EPA's 95 Pension Hike, सेवानि वृत्ति निधी प्रबंधक कर्मचारी भविश्य निधी संगठन, Employees Provident Fund Organization कि कर्मचारी पैंशन योजना एक 995 के तहट पैंशन भोगियों ने मंगलवार को अपनी नियूंतम मासिक पैंशन को बढ़ा कर 7,500 रुपए करने की मांग को लेकर भूख हरताल पर जाने की धमकी दी वर्तमान में कर्मचारी भविश्य निधी संगठन, EPFO के कर्मचारी पैंशन योजना 95, Employee Pension Scheme के तहट पैंशन भोगियों को सितमबर 2014 में लागू नियूमों के अनुसार 1,000 रुपए की नियूंतम मासिक पैंशन मिलती है EPA's 95 पैंशन हाइक समिती द्वारा मंगलवार को जारी एक बयान में कहा गया कर्मचारी पैंशन योजना 95, Employee Pension Scheme की राष्ट्रिय आंदोलन समिती के नेत्रित्व में पैंशन भोगी राष्ट्रिय राजधानी के जंतर मंतर पर दूसरी अनिश चितकालीन भूख हरताल समिती ने कहा कि केंद्रिय श्रम मंतरी भूपेंद्र यादव के आश्वासन के बावजूद उनकी मांगे पूरी नहीं की गई है पैंशनर्स का मांगा जा रहा है डाटा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के डेड़ साल बाद भी पैंशनर्स का डाटा सिर्फ हायर पैंशन के लिए मांगा जा रहा है अब EPFO ने 31 मई 2024 तक का समय मांगा है पैंशनर्स का कहना है कि करमचारी भविश निधी संगठन Employees Provident Fund Organization का कोई भरोसा नहीं है कि वह कब और समय मांगेगा EPFO ने अब तक चार बार समय बढ़ाने की मांग की है अब ऐसा लग रहा है कि 2024 में लोक सभाचनाव के बाद यह पूरी प्रक्रिया बंद हो जाएगी हाई पैंशन को लेकर नया कानून इस देरी के कारण मौझूदा पैंशनर्स और अन्य करमचारी इस बात को लेकर तनाव में है कि आने वाले दिनों में हमारी हाईर पैंशन का क्या होगा करमचारी पैंशन योजना 95 एंप्लॉई पैंशन स्कीम अब यहां तक चर्चा करने लगे है कि अगर मौझूदा केंद्र सरकार दोबारा सत्ता में आती है तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं माना जाएगा और केंद्र सरकार हायर पैंशन न देने को लेकर नया कानून पैंशन योजना बंद कर दी करमचारी भविश्य निधी संगठन Employees Provident Fund Organization के सेवानिवरित पैंशनर श्री नामदेव ने कहा कि मौझूदा केंद्र सरकार और उसके कुछ चाटुकार शुरू से ही पैंशन योजना के खिलाफ रहे हैं उनका बस चले तो पैंशन बंद कर द उनका हमेशा से मानना रहा है कि पैंशन एक उपकार है इसलिए रिटायर्मेंट के बाद पैंशन देने की जरूरत नहीं है इसी तरह के तरकों के कारण पुरानी पैंशन बंद कर दी गई सेना में पैंशन भी बंद कर दी गई अगर मौजूदा केंद्र सरकार इस बार सत्ता में लौटती है तो वह सभी कर्मचारी पेंशन योजना 95 एम्प्लॉई पेंशन स्कीम योजनाओं को बंद कर सकती है सुप्रीम कोट के फैसले के बाद भी नहीं दी गई उच्च पेंशन आपको बता दे कि उच्च पेंशन को लेकर सुप्रीम कोट के समक्ष प्रस्तुच सभी साक्षियों और तरकों पर विचार करने के बाद सुप्रीम कोट ने उच्च पेंशन देने का फैसला किया था फिर भी डेड़ साल बीद गए हैं लेकिन उच्च पेंशन शुरू नहीं हुई है जबकि इस संबंध में संसत के दोनों सदनों में विपक्षी दलों के सांसत नियूंतम पेंशन की राशी बढ़ाने में हो रही देरी और उच्च पेंशन पर सुप्रीम कोट के फैसले और निर्देश को शीग्र लागू करने के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं केंद्र सरकार को सबक सिखाएंगे पेंशनर्स पेंशनर्स की बैठक में विचार विमर्ष के बाद सर्वसमती से निर्णय लिया गया कि पेंशन को लेकर केंद्र सरकार द्वारा दी जा रही टेंशन को ध्यान में रखते हुए इस बार पेंशनर्स की फौज लोक सभाचुनाव में मौजूदा केंद्र सरकार को सबक इसके तहत वे हर व्यक्ति के पास जाकर बता रहे हैं कि किस तरह से पेंशन को लेकर केंद्र सरकार और उनके विभागों द्वारा उन्हें परेशान किया जा रहा है। आ सकता है बड़ा फैसला। सेलरी का इतना हिस्सा मिल सकता है बतौर पेंशन। 23 जुलाई को वित्त मंत्री बजट पेश करेंगी। इस बजट में सरकार कुछ महत्वपूर्ण घोशनाय कर सकती है। जिसमें NPS के तहद गारंटीड रिटर्न की पेशकश भी शामिल हो सकती है भारतिय पेंशन प्रणाली में विपक्षी दलों और केंद्रिय सरकार के बीच एक गहरी विभाजन रेखा है। खासकर पेंशन स्कीमों के संदर्भ में विपक्ष ने लंबे समय से ओल्ड पेंशन स्कीम OPS का समर्थन किया है जबकि केंद्र सरकार ने नैशनल पेंशन स्क कीम, NPS में सुधार की और ध्यान केंद्रित किया है, जिससे कर्मचारियों को बहतर पेंशन प्रदान की जा सके। ऐसी उम्मीद है कि 23 जुलाई को पेश होने वाले बजट में सरकार इस सम्बंध में कुछ महत्वपूर्ण घोशनाय कर सकती है, जिसमें NPS के तहद गारंटीड रिटर्न की पेशकश भी शामिल हो सकती है। टाइमस ओफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार इस बदलाव के तहद केंद्रिय कर्मचारियों को उनकी अंतिम सैलरी का 50% पेंशन के रूप में मिलने की संभावना है। OPS बनाम NPS एक गहन विशलेशन ओल्ड पेंशन स्कीम जो की एक परिभाशित लाब योजना है के तहद कर्मचारियों को उनकी अंतिम सैलरी का 50% पेंशन के रूप में मिलता है बिना किसी व्यक्तिगत योगदान के। दूसरी और NPS एक परिभाशित योगदान योजना है जहां कर्मचारी और सरकार दोनों का निवेश होता है और रिटर्न बाजार के प्रदर्शन पर निर्भर करता है। सरकारी नीतियों में नई दिशाएं वर्तमान मोधी सरकार ने OPS की वापसी का समर्थन नहीं किया है लेकिन इसके बजाए NPS को अधिक आकर्शक और लाबकारी बनाने की दिशा में कार्य किया है। 2023 में वित्त सचिव टीवी सोमनाथन की अध्यक्षता में गठित समिती का मुख्य उद्देश्य यही था। इस समिती ने अंतराष्ट्रिय प्रेक्टिस और आंध्रप्रदेश सरकार की पेंशन पॉलिसी का अध्येन किया है। जिससे NPS में गारंटीड रिटर्न की संभावना को बढ़ाया जा सके।